एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं women's T twenty tri series 2023 के तीसरे मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है इंडिया वोमेन और वेस्ट इंडीज वोमेन के बीच में रात को दस बजकर तीस मिनट पर Buffalo Park East London South Africa में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपकी dream11 की टीम बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। ध्यान रखिएगा आपको टॉप बैटर्स, फोर और बॉलर और लास्ट में डेमो टीम भी मिलने वाली है, तो मेक श्योर कि इस वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर मैच की बात की है, पिच रिपोर्ट की बात की है, ध्यान रखना बैलेंस सरफेस होने वाला है, जहाँ पर टीम चेज करना पसंद करेंगी, ड्यू गिरेगा इसके कारण, और स्पिनर्स जनरली यहाँ पर ज़्यादा विकेट पाते हैं फास्ट बॉल्स के मुकाबले। और इस फर्स्ट स्कोर की बात की है तो 140 से 160 बन सकता है, मतलब कि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखना। इंडिया वुमेन और वेस्ट इंडीज वुमेन के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात की है, टोटल पंद्रह मैचेज हुए हैं, इंडिया ने आठ मैचों में जीत दर्ज की, वेस्ट इंडीज वुमेन की टीम ने चार मैचों में जीत दर्ज की, तीन मैच यहाँ पर वॉश आउट हो गए थे। और इस ग्राउंड पर मैचेस की बात की है, टोटल यहाँ पर 22 टी ट्वेंटीज के मैच खेले जा चुके हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 12 मैचों में, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने 10 मैचों में जीत दर्ज की है। कोई खास अंतर है नहीं, थोड़ा बहुत एडवांटेज बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को इस मैच में रहने वाला है, जैसा कि हमने बताया। इंडिया अब हम लोग पहले बात करेंगे इंडिया वुमेन की। इंडिया वुमेन की बात की है तो इंडिया वुमेन को पिछले पाँच टी ट्वेंटी मैचों में से एक में जीत मिली, तीन हार मिली है, एक में टाई हो गया था। जो जो ऑस्ट्रेलिया वुमेन के खिलाफ सीरीज हुआ था उसमें यहाँ से ओपन करने वाले हैं मोस्ट प्रॉब्ली स्मृति मंधाना, उनके साथ ओपन करेंगी यास्तिका भाटिया। स्मृति मंधाना की बात की है, टी ट्वेंटी में एक सौ आठ मैच खेली है, पच्चीस सौ बहत्तर रन स्कोर किया है सत्ताईस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है, नौ मैच खेली है, एक सौ चौवन रन स्कोर किए हैं बाईस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो उन्यासी, एक, सोलह, चार और सात कुछ अच्छे फॉर्म में चल रही है। मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है, ध्यान रखना टीम में रखकर चलना है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं खेलना है। यास्तिका भाटिया आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम नौ मैच में एक सौ सात रन है पंद्रह की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बाईस not out, निन्यानवे not out, दो अस्सी not out, पैंतीस, शानदार फॉर्म में चल रही है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। हरलीन देओल आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम सत्रह मैच में एक सौ चौहत्तर रन है पंद्रह की ओर से छह विकेट निकाली है। राइट आर्म ऑफ बॉलिंग भी करा सकती है, पिछले मैच में हालांकि नहीं कराई है, तो इस बात का आप ध्यान रखना। हेड टू हेड मैच की बात किया है, दो मैच खेली है वेस्ट इंडीज वुमेन के खिलाफ, जिसमें कोई भी रन स्कोर नहीं कर पाई है, दो के दोनों मैच में डक पर आउट हो गई हैं और एक विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक इकसठ रन जीरो का did not ball neither bat और चौबीस रन और आठ रन। जेमिमा रोड्रिग्स आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम इकहत्तर मैच में पंद्रह सौ अट्ठारह रन है उनतीस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है, पांच मैच खेली छियानवे रन स्कोर कर पाई हैं अड़तालीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो खराब फॉर्म में चल रही हैं, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे, मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है। देविका वैद्य आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम सात मैच में नवासी रन है बाईस की ओर से चार विकेट निकाली है। Right arm leg break bowling कर सकती है, ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात की है एक रन दो विकेट, बत्तीस रन जीरो विकेट, ग्यारह रन दो विकेट, नौ रन दो विकेट, ध्यान रखना। देविका वैद्य का ये अपने पूरे पूरे लगभग चार ओवर करने वाली है, तो इस बात का ध्यान रखना। साथ में नंबर पाँच पर बल्लेबाजी भी करेगी, तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में भी। दीप्ति शर्मा आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम तिरासी मैच में आठ सौ अट्ठानवे रन पच्चीस की ओर से नब्बे विकेट निकाली है। राइट आर्म ओवर बॉलिंग करती हैं और हेड टू हेड मैच की बात की है पांच मैच खेली हैं, अड़तीस रन स्कोर किए हैं वेस्ट इंडीज वुमेन के खिलाफ टी ट्वेंटी में नौ विकेट निकाली हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है बारह not out दो विकेट, तिरपन रन एक विकेट, तैंतीस रन तीन विकेट, शानदार प्रदर्शन रहा इसका रिसेंट में और ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। अमनजोत सिंह आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम पिछला मैच खेली थी, इकतालीस not out का स्कोर किया था, कोई विकेट नहीं मिला था, एक ओवर डाली थी। और ट्वेंटी थ्री टी ट्वेंटी की बात किया तो यहाँ पर अभी इन्होंने सात मैच खेला है, दो हज़ार बाईस में एक सौ चौरासी रन स्कोर किया, दस विकेट निकाला है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, सत्रह not out दो विकेट, तीन not out zero wicket, इकतालीस not out zero wicket, एक ओवर डालकर स्नेह राणा आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम तेईस मैच में पैंसठ रन है, बाईस विकेट निकाली है, right arm off break bowling करती है और मेरे हिसाब से बहुत ही शानदार गेंदबाजी करती है। Right arm off break recent form की बात की है, जीरो विकेट, तेईस not out एक विकेट, जीरो विकेट, दो not out एक विकेट। राधा यादव आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम इकसठ मैच में इकहत्तर रन है, चौसठ विकेट निकाली है, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, पाँच मैच खेली हैं, सात विकेट निकाली हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सिर्फ एक और दो मैच में विकेट मिला है, एक एक बाकी के सारे मैच में फ्लॉप रही हैं। राजेश्वरी गायकवाड़ आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम सैंतालीस मैच में पचपन विकेट है, ये भी स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है तो एक मैच खेली थी वेस्ट इंडीज वुमेन के खिलाफ जिसमें कोई विकेट नहीं मिला था। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, जीरो विकेट और एक विकेट। अंजलि सरवानी आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम छह मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड खेली नहीं है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट। स्टार्टिंग ओवर से हाथ डालने वाली हैं A Sarwani, D Sharma, R Gaikwad. Death को डालेंगी D Sharma, R Gaikwad, S Rana. ध्यान रखना यस राणा पर और आर गायकवाड़ पर, ये दोनों डेथ में और शुरुआत में गेंदबाजी कराने वाली हैं। यस राणा एक, एक ओवर हो सकता है शुरुआत में भी कराए। बेंच में बहुत सारे प्लेयर अगर को खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से इधर से आप खास कर पिक कर सकते हैं स्मृति मंधाना को, उसके साथ साथ हरलीन देओल को भी ट्राई कर सकते हैं, अच्छी पिक होने वाली है। रास्तिका भाटा भाटिया को पिक करना ही है विकेट कीपिंग सेक्शन से। उसके साथ साथ बात की है इधर से ऑलराउंडर सेक्शन से देविका वैद्य को पिक करना है, दीप्ति शर्मा को पिक करना है, उसके साथ साथ स्नेह राणा को भी पिक करना है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है मेरे हिसाब से। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से बॉलिंग सेक्शन से आप पिक कर सकते हैं राजेश्वरी गायकवाड़ को। तो ये तो बात हो गई इंडिया वुमेन की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि वेस्ट इंडीज वुमेन की। इनकी बात की है लास्ट के पाँच टी ट्वेंटी मैचों में से पाँच के पाँचों में हार मिली है, टीम खराब परफॉर्म कर रही है। ध्यान रखना इंडिया वुमेन के फेवर में टीम बनाकर चलना है। यहाँ से ओपन करने वाली है हैले मैथ्यूज, उनके साथ ओपन करेंगे ब्रिटन कूपर। हैले मैथ्यूज की बात की है टी ट्वेंटी में पचहत्तर मैच खेली हैं, तेरह सौ उनचास रन स्कोर किया, अठारह के ओर से तिहत्तर विकेट निकाली है, right arm off break bowling करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है दस मैच खेली है, एक सौ इकसठ रन स्कोर कर पाई है इंडिया वुमेन के खिलाफ, दस विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तेईस रन एक विकेट, आठ रन एक विकेट, तेईस रन एक विकेट। इतनी अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना ना तो विकेट इनको ज़्यादा मिल रहा है, साथ में रन भी ज़्यादा नहीं बना पा रहे हैं, तो मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है। लेकिन वेस्ट इंडीज वुमेन की सबसे तगड़ी प्लेयर है तो अच्छी पिक हो सकती है, ध्यान रखना। कैप्टन वाइस कैप्टन का थोड़ा मसला रहेगा कि इनको कैप्टन वाइस कैप्टन खेला जाए कि नहीं, जिसकी जानकारी आपको लास्ट मिनट अपडेट में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। उनके साथ आने वाली हैं ब्रिटनी कूपर। टी ट्वेंटी में इनके नाम तिहत्तर मैच में छह सौ आठ रन है ग्यारह की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है तो इंडिया वुमेन के खिलाफ आठ मैच खेली है, इक्यावन स्कोर की है सात की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो खराब फॉर्म है, मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट रहने वाले नहीं है। रसाडा विलियम्स आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम ग्यारह मैच में एक सौ आठ रन है, दस की ओर से एक विकेट निकाली है। विकेट कीपर है, विकेट कीपर है लेकिन एक विकेट भी निकाला है, बॉलिंग करा सकती है। रिसेंट फॉर्म की बात की है आठ रन एक विकेट, अड़तीस रन जीरो जीरो तीन रन। मेरे हिसाब से रसाडा विलियम्स भी इतनी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है, क्योंकि इंडिया की जितनी टॉप बॉलर्स हैं जैसे दीप्ति शर्मा, राजेश्वरी गायकवाड़, स्नेह राणा और ए, ए सरवानी, अंजलि सरवानी, ये सब हैं, ये शुरुआत में भी बॉलिंग करने वाली हैं, जो शुरुआत में बैटिंग करने वाली हैं रसाडा विलियम वन डाउन पर तो मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है, इनको आउट करने के चांसेस हाई हैं। सेमेन कैम्बेले आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम एक सौ ग्यारह मैच में आठ सौ चौरानवे रन, तेरह की ओर से चौंतीस विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, सोलह मैच खेली हैं, एक सौ इकतीस रन स्कोर किया इंडिया वुमेन के खिलाफ, छः विकेट निकाली हैं। ध्यान रखना है बॉलिंग करा सकती है लेकिन कराई नहीं है और ना ही कराने के इसके चांसेज हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है दस पंद्रह जीरो सत्रह और ग्यारह इतनी इंपॉर्टेंट ये भी नहीं लग रही हैं। सभी का गंजानी आएंगी। टी ट्वेंटी में इनके नाम सत्रह मैच में निन्यानवे रन है, दो विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, दो मैच खेली, तीन रन स्कोर किया, कोई विकेट नहीं मिला है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, सत्रह रन आउट, तीन रन डेढ़ not ball, एक रन जीरो एक विकेट। चीडिन नेशन आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम चौवालीस मैच में चार सौ छप्पन रन है, पंद्रह की ओर से सात विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है तो आठ मैच खेली हैं, छप्पन रन स्कोर किए हैं। इंडिया वुमेन के खिलाफ ग्यारह की ओर से एक विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो आठ सत्रह सत्रह नौ और छः ये भी इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है क्योंकि बॉलिंग नहीं कराएंगी। अफी फ्लेचर आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम साठ मैच में निन्यानवे रन इक्यावन विकेट निकाली है। राइट आर्म लेग ब्रेक बॉलिंग करती है। हेड टू हेड मैच की बात की है, सात मैच खेली है, आठ रन स्कोर किए, पाँच विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, छः रन एक विकेट, चौदह रन आउट जीरो विकेट एक विकेट और सात रन जीरो विकेट। ध्यान रखना है बॉलिंग कराने वाली है, अपने पूरे के पूरे चार ओवर कराएगी तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। हालांकि पिछले मैच में विकेट नहीं मिला था लेकिन बैटिंग से आपको थोड़ी बहुत पॉइंट दे सकती है। समीमा कॉर्नर आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम पचपन मैच में छत्तीस विकेट है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, चार मैच खेली है, एक विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, दो विकेट जीरो विकेट दो not zero wicket zero wicket पंद्रह रन दो विकेट। सकेरा सलमान आएंगी टी ट्वेंटी में इनके नाम तिरानवे मैच में इक्यावन विकेट है। ये राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, ग्यारह मैच खेली है, इंडिया में खिलाफ नौ विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट चार not out तीन रन जीरो विकेट तीन विकेट पाँच not out zero wicket. मेरे हिसाब से ये भी अच्छी बॉलर लगती है वेस्ट इंडीज वुमन की तरफ से। करिश्मा राम हरक आएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम सत्रह मैच में ग्यारह विकेट है। ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट जीरो विकेट दो not out एक विकेट दो not out zero wicket एक ओवर डालकर। ध्यान रखना इसने पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर बॉलिंग करा इसलिए इसको विकेट नहीं मिला था। आईसीआ स्कल जाएंगे टी ट्वेंटी में इनके नाम दो मैच में कोई विकेट नहीं है। स्लो लेफ्ट आर्म अथवा गेंदबाजी करते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट। ध्यान रखना पिछले मैच में सिर्फ दो ओवर कराया था इसने। स्टार्टिंग ओवर से डालने वाली हैं यश मैथ्यूज यश कॉनल या के राम हरक। डेथ ओवर डालेंगी ए फ्लेचर यस गजनवी यस कॉनल और यच मैथ्यूज। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो आप पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेंस खासकर आप इधर से पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इधर से कोई इंपॉर्टेंट ही नहीं लग रहा है। उसके साथ ऑलराउंडर सेक्शन से हेले मैथ्यूज को पिक करना है। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से आप सबिका गजनबी को भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी अपने दो से तीन ओवर करने वाली है, साथ में नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करेगी। उसके साथ साथ बात की है इधर से अभी फ्लेचर को पिक करना है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। समीना कॉर्नेल को भी पिक करना है, ये भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। उसके साथ साथ बात की जाए सकेरा सलमान भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा।
ध्यान रखिएगा, मैं आने वाले हर मैचेस कवर करने वाला हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। तो अब बात करते हैं डेमो टीम के। डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है वाई भाटिया को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है यश मंधाना, यश देओल को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है H Matthews, D Sharma, A Fletcher, D Vaid और यश राणा को। मैं पांच ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूं, ध्यान रखना। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है यश सलमान, यश कोनल, आर गायकवाड़ को। कैप्टन में रहने वाली है डी शर्मा, वाइस कैप्टन रहेंगी यश मैथ्यूज। लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइव शॉट होने के बाद। तो thank you भाई, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ Telegram चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि Telegram चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलती है। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.